हेलो दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्णा, नमस्ते। Welcome to our YouTube channel Apna kitchen and craft में आपका स्वागत है। आज हमारे किचन में बनने जा रहा है कच्चे आम की रेसिपी, खट्टे मीठे अचार भी कह सकते हैं। आप जो भी नाम देना चाहें दे सकते हैं। आइए बताते हैं। सबसे पहले मैंने अमिया लिया है आधा किलो। आप बड़ा भी ले सकते हैं, मैंने छोटी अमिया का इस्तेमाल किया है। इसको अच्छे से साफ़ करके छील लेंगे। मैंने ढाई सौ ग्राम गुड़ लिया है। सरसों के दाने, कलौंजी, नमक, हल्दी, लहसुन, मेथी, जीरा, सौंफ, धनिया, लाल मिर्च पाँच छः पीस। आप लहसुन अपने हिसाब से ले सकते हैं। मैंने पच्चीस और तीस लहसुन लिया है। अमिया को छील के साफ़ कर लेते हैं। ये जो हम बना रहे हैं रेसिपी, ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। घर में कोई सब्ज़ी ना हो, अगर आप अगर galka बना के रखे होंगे तो रोटी के साथ इसको खाइए, बहुत टेस्टी लगता है खाने में। ये खट्टा मीठा अचार भी कह सकते हैं, इसको galka भी कहते हैं। बहुत जगह इसको कई सारे नाम हैं इसके, अलग-अलग नामों से जाना जाता है। हमारे तरफ खट्टे मीठे अचार और galka कहते हैं। अमिया हमने छील लिया है, अब इसको काट लेते हैं। देखिए कितनी मुलायम अमिया है, चाकू की सहायता से कट भी सकता है। अगर टाइट अमिया इस्तेमाल करेंगे तो काटने में दिक्कत होगी, इसलिए मैंने छोटी अमिया का इस्तेमाल किया है। इसको अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। गुड़ को छोटे-छोटे पीस में तोड़ लेते हैं। इसको तीन पानी से हम धो लेंगे। अमिया को साफ़ कर लेना है। हाथों से मसल मसल के इनको अच्छे से साफ़ कर लेना है। इसी तरह से बनाएंगे रेसिपी, बहुत अच्छी लगेगी अमिया की। इसको दोनों हाथों से अच्छे से धो लेंगे, वॉश कर लेंगे। अब इसको छन्नी में रख देंगे। अब इसका पानी थोड़ा सूख जाए फिर इसको बनाते हैं। सारा पानी अच्छे से सूख जाना चाहिए। लहसुन को पेस्ट बना लेते हैं। गुड़ को भी तोड़ लेंगे हम।
गैस पे पैन चढ़ा दिया है। इसी में मसालों को थोड़ा फ्राई कर लेंगे। आधा चम्मच मेथी के दाने, एक चम्मच जीरा, आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। सौंफ दो चम्मच, आप अपने हिसाब से मसाला ले सकते हैं। तीन चम्मच खड़ी धनिया, सरसों के दाने या राई एक चम्मच। आप सरसों के दाने भी ले सकते हैं, राई भी। अब इनको भून लेते हैं थोड़ा सा। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है भूनने से। भून के अगर मसाला तैयार करते हैं तो जो भी चीज़ हम बना रहे हैं खाने की, बहुत अच्छा टेस्ट आता है उसका। इसको थोड़ा सा इसी तरह से भून लेते हैं। भीनी भीनी खुशबू आने लगी है। आप इसका अचार भी बना सकते हैं। कोई भी चीज़ बनाना हो आप बना सकते हैं। इससे ये खाने में इतना स्वादिष्ट लगता है कि पूछिए नहीं। खट्टे मीठे आम की रेसिपी। ये देखिए भून गया है। अब इसका पाउडर बनाना है। इसको बारीक पीसना नहीं है। इसको जो है एक बर्तन में निकाल लेते हैं। आइए इसका पाउडर बना लेते हैं। मिर्चा को भी थोड़ा सा भून लेंगे, क्योंकि भुना हुआ मिर्चा अगर डालते हैं बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मसालों के साथ इसका भी पाउडर बनाना है। जब मसाले हम पीस रहे हों तो मिर्चा को भी साथ में डाल देंगे। यह देखिए मिर्चा भी भून लिया है। अब इन दोनों का पाउडर भी बना लिया है। ये देखिए बारीक नहीं है, थोड़ा मोटा ही है। इसी तरह से पीसना है। गुड़ को भी मैंने तोड़ लिया है, ढाई सौ ग्राम गुड़ लिया है। आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा गुड़ कर सकते हैं। कढ़ाई में मैंने तेल को गरम किया है। सात आठ चम्मच, सात आठ चम्मच तेल लिया है। तेल को थोड़ा गरम कर लेते हैं। जो लहसुन का पेस्ट हमने बनाया था उसको भी इसी में डाल लेते हैं। इससे जो है, जो हम galka तैयार करते हैं लहसुन से बहुत अच्छा टेस्ट आता है गलके में।
बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसको थोड़ा गोल्डन कर लेते हैं। बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है, बड़ों को भी अच्छा लगता है। अब जो मसाले हमने पीस लिए थे उसको भी इसी में डाल के भून लेना है। इसी तरह से चलाते रहेंगे। दो चार मिनट के लिए इसको ऐसे ही चला के भून लेते हैं, फ्राई कर लेते हैं। मसाला भी हमारा भूज गया है। आधा चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल देते हैं। कलौंजी मैंने भूजा नहीं था, फ्राई नहीं किया था, उसको ऊपर से डालेंगे। स्वाद के अनुसार नमक ले लेते हैं। कलौंजी इसलिए मैंने भूजा नहीं था क्योंकि अगर भूज के पीस लेंगे तो थोड़ा नीम ऐसा कड़ू लगता है, इसको ऊपर से डालते हैं तो इस तरह से बहुत अच्छा लगता है। अब इसी में गुड़ को भी डाल देते हैं। आप अगर इसमें गुड़ और शक्कर दोनों मिक्स करना चाहते हैं तो शक्कर भी मिक्स कर सकते हैं। आधा गुड़, आधा शक्कर। मैंने गुड़ ही डाला है ढाई सौ ग्राम। आप शक्कर भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा इसको ऐसे चला लेंगे। खट्टे मीठे अचार की रेसिपी इसी तरह से बनती है। अब अमिया को भी डाल लेते हैं। इसका पानी पूरी तरह से सूख चुका था। अब इसको 10 मिनट ऐसे ही चला के भून लेते ताकि गुड़, मसाला, अमिया सब अच्छे से एक दूसरे में मिक्स हो सके। इसको चलाते रहेंगे 10 मिनट के लिए। आपको हमारी कच्ची अमिया की रेसिपी कैसे लगी हो आप बताइए। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जब भी गर्मी का सीज़न आए, आम का सीज़न हो, कच्ची अमिया आने लगे, घर में बना डालिए। खट्टे मीठे आम की रेसिपी बहुत अच्छी लगती खाने में। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। आप इसको पूड़ी के साथ, पराठे के साथ बहुत अच्छा लगता है खाने में। जैसे आपको खाना पसंद हो आप खा सकते हैं। इसी तरह से चलाते रहेंगे।
मसाला, गुड़, आम कच्चे दोनों सब एक दूसरे में मिक्स हो चुके हैं। कलर के लिए आप कश्मीरी मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। इससे बहुत अच्छा कलर आता है खट्टे मीठे अचार में, गलके में। अगर आपको नहीं डालना तो आप मत डालिए, इससे कलर थोड़ा अच्छा लगता है, इसलिए डाल दिया है हमने। देखिए सारी चीज़ें एक दूसरे में मिक्स हो चुका है। थोड़ी देर इसको और चला लेंगे। अब ये सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी है। अब जितना इसमें पानी डालना हो उस हिसाब से पानी ले लेते हैं। आपको अगर पतला खाना पसंद है तो ज़्यादा पानी डाल सकते हैं, अगर गाढ़ा पसंद है तो थोड़ा कम पानी डालेंगे। हमने अपने हिसाब से पानी डाला है। इसी तरह से इसको चला लेंगे। अब इसको पंद्रह बीस मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। इसको एक प्लेट या थाली से ढक के रख देंगे। बीच बीच में प्लेट को हटा के इसको चलाते जाएंगे। धीरे धीरे ये अपने आप गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। बहुत अच्छा लगता है ये रेसिपी, सभी को पसंद आता है। अब इसको ढक के रख दिया है। बीच बीच में इसको खोल के चला लिया करते हैं ताकि कैसी हमारी खट्टी मीठी अचार की रेसिपी बन रही है। आइए देखते हैं। देखिए हमारी खट्टे मीठे आम की रेसिपी तैयार हो चुकी है। इसी तरह से बनेगा खट्टे मीठे आम का galka. आपको अगर और गाढ़ा पसंद हो तो आप थोड़ा इसको और पका सकते हैं। अब मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। ये बंद करने के बाद गैस, चलिए इसको सर्व करके दिखाते हैं। कच्चे आम की रेसिपी तैयार है खट्टी मीठी अमिया की। आपको कैसी लगी हो वीडियो आप ज़रूर बताइए। लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमारे जो नए दोस्त बने हो हमें सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते, मंगलमय हो। धन्यवाद।